मैं alka thakur हूं और आप सभी का alka medical classes में स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं balanitis के बारे में। balanitis क्या होती है? ये इन्फ्लामेशन होती है, मतलब सूजन होती है। ये क्या है? ये है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स, मतलब पुरुषों में पाया जाने वाला प्रजनन अंग, जिसके हेड में, यानी कि अगर ये पूरी सी स्ट्रक्चर लंबी सी, इसको हम बोलते हैं पेनिस, तो पेनिस का हेड क्या होगा? ये वाली। जब हम स्किन को ऊपर हटा देंगे तो ये जो निकली हुई स्ट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं पेनिस का हेड, मतलब उसका सिर, सिरा इसका, ठीक है, आगे वाला। तो इसमें क्या होती है? इसमें सूजन हो जाती है, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इन्फ्लामेशन। और यहाँ पे जो लंबी सी स्ट्रक्चर इसको हम बोलते हैं पेनिस। ये आगे वाली जो स्किन मुड़ी हुई होती है थोड़ी सी, इसको हम बोलते हैं प्रेप्यूस। और ये जो नीचे की तरफ होती है इसको हम बोलते हैं स्क्रोटम, ठीक है। और ऊपर की तरफ की जो स्किन पूरी होती है पेनिस के ऊपर, ये ये पूरी स्किन, इसको हम बोलते हैं फोर स्किन। तो यहाँ पे पेनिस के हेड में क्या हो जाती है? सूजन हो जाती है। अब एक और ऐसी ही कंडीशन होती है जिसमें पेनिस की ये वाली हेड के साथ साथ इस स्किन में भी सूजन हो जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं बैलेनो बैलेनोपोस्थाइटस, पोस्थाइटस, बैलेनोपोस्थाइटस। इसमें क्या होता है? अब डिफरेंस समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बैलेनोपोस्थाइटस में क्या होता है कि यहाँ पे ये जो रेड कलर की पोर्शन होती है, जब हम स्किन को हटाते हैं पेनिस के ऊपर से तो उसमें भी सूजन हो जाती है, और साथ साथ ये जो स्किन है जो ऊपर से होती है इसको हम बोलते हैं फोर स्किन, तो इसमें भी सूजन हो जाती है। लेकिन balanitis में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ ये जो रेड वाली पोर्शन है इसमें सूजन होती है, ठीक है। इसके अलावा ये कब हो जाती है, ऐसी स्थिति कब बनती है? अब ये जो रेड कलर की पोर्शन होती है, जो हल्की सी रेड होती है, हल्का सा लाल होता है, वो नॉर्मल होता है। इसमें पाया जाता है एक ग्लैंड जिसमें से पदार्थ निकलता है गाढ़ा सा व्हाइट कलर का, हल्का हल्का, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं स्मेग्मा, स्मेग्मा। अब साफ सफाई नहीं करने के कारण ये जमा हो जाती है यहाँ पे व्हाइट कलर का गाढ़ा गाढ़ा सा पदार्थ, और फिर वहां पे इन्फेक्शन के चांसेस बनने लगते हैं। जब इन्फेक्शन होती है धीरे धीरे तो क्या होती है, यहाँ की जो ग्लैंस, इसको हम ग्लैंस पेनिस भी बोलते हैं, तो यहाँ की जो स्किन है वो इरिटेट होने लगती है, और इरिटेट होकर के फिर यहाँ पे इन्फेक्शन पैदा हो जाता है, और इन्फेक्शन के बाद फिर यहाँ पे सूजन हो जाता है। इसीलिए मैंने लिखा है पुअर हाइजीन में lead to accumulation of smegma. Smegma क्या होती है? यहाँ पे उपस्थित ग्लैंड होती है जिसमें से एक व्हाइट कलर का, सफेद कलर का पदार्थ निकलता है जिसको हम बोलते हैं स्मेग्मा, ठीक है। अब इस कंडीशन में क्या होता है, balanitis के कंडीशन में क्या होता है, मैंने आपको हमेशा बताया कि जिस वर्ड के लास्ट में आइटस लगा हो इसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन, मतलब वहां के एरिया में, वहां के पार्ट में सूजन हो जाना, ठीक है। तो शाइनी रेड और रेडिश ऑरेंज एरिया हो जाती है। अगर यहाँ के पार्ट में सूजन होता है तो ये जितनी लाल होती है उससे ये ज़्यादा लाल हो जाती है, और फिर यहाँ पे येलो कलर का या फिर ऑरेंज कलर का ये होने लगता है। इसके साथ साथ ही यहाँ पे रेड स्पॉट भी हो जाती है या फिर येलो स्पॉट, पीला पीला कलर का यहाँ पे स्पॉट का मतलब होता है दाग टाइप का हो जाता है, डॉट डॉट, ठीक है। अगर ये पेनिस, ग्लैंस पेनिस है तो इस तरह पीला पीला कलर का आपको देखने को मिलेगा, उसको हम बोलते हैं balanitis. अब Causes और risk factors क्या क्या होते हैं balanitis के, ठीक है। तो Causes क्या है? इन्फेक्शन फ्रॉम बैक्टीरिया। अगर बैक्टीरिया के कारण अगर यहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है, क्यों बैक्टीरिया यहाँ पे इन्फेक्ट इन्फेक्शन होगा, बैक्टीरिया यहाँ पे इन्फेक्शन क्यों पैदा करेगा? मैंने आपको बताया है कि जब स्मेग्मा निकलता है उसको साफ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये नेचुरल होता है, ये नॉर्मल है, लेकिन अगर साफ सफाई कोई व्यक्ति नहीं करता है उस कंडीशन में ये जो स्मेग्मा है, जो व्हाइट कलर का पदार्थ है, वो वहाँ पे, यहाँ पे ग्लैंस पेनिस और यहाँ पे इसके ऊपर जमने लगता है। तो पुरुषों को हमेशा ये याद रखनी चाहिए कि समय समय पर ये वाली जो स्किन है उसको निकाल करके ये जो एरिया है उसको साफ करना चाहिए, ठीक है। उसकी वजह से अगर साफ नहीं होती है उसकी वजह से यहाँ पे बैक्टीरिया के ग्रोथ होने के चांसेस होते हैं, जिसमें बैक्टीरिया इन्फेक्शन पैदा करती है। तो बैक्टीरिया कौन कौन सी होती है? बोरेलिया विनसेंटाई या स्ट्रेप्टोकॉकाई बैक्टीरिया होती है, या फिर यहाँ पे फंगस का इन्फेक्शन हो जाता है। फंगस में कौन सी फंगस? कैंडिडा एल्बिकेंस की फंगस होती है जो यहाँ पे इन्फेक्शन पैदा कर देती है। दूसरा है poor hygiene in uncircumcised men, मतलब जिस पुरुष में क्या होता है, ये जो पेनिस होती है इसके ऊपर की स्किन पूरी होती है और यहाँ पे स्किन की ये वाली पोर्शन, यहाँ पे जो थोड़ी सी स्किन इकट्ठा होती है, यहाँ पे क्या होता है कि जो ग्लैंस पेनिस होती है, मैंने आपको बताया है कि अगर इस स्किन को हटाएंगे तो यहाँ पे आगे से थोड़ी सी रेड कलर की पोर्शन होती है, तो यहाँ पे ग्लैंड्स होता है और वहाँ से व्हाइट कलर का गाढ़ा सा कुछ पदार्थ निकलता है जिसको हम बोलते हैं स्मेग्मा। मैंने आपको अभी बताया था स्मेग्मा, स्मेग्मा। तो अगर इसकी सफाई नहीं की जाएगी डेली तो यहाँ पे ये जमा हो जाएगा गाढ़ा सा व्हाइट कलर का पदार्थ और फिर वहाँ पे इन्फेक्शन होने के चांसेस हो सकते हैं। तो जिन व्यक्तियों का, जिन पुरुषों का ये जो स्किन है वो पूरा है, उनको साफ सफाई का बहुत अधिक ख्याल रखना होता है। तो पुअर हाइजीन की वजह से अगर साफ सफाई नहीं होगी, मतलब पुअर हाइजीन की अगर प्रॉब्लम होगी, अगर वो सही से साफ सफाई नहीं करेगा तो वहाँ पे इन्फेक्शन के चांसेस हो सकते हैं, जिससे ये प्रॉब्लम balanitis हो सकती है। इसके अलावा allergy to chemical in clothing, मतलब अगर कोई कपड़ा यूज़ करता है और उसमें अगर केमिकल्स से बना हुआ हो तो उसकी वजह से भी इन्फेक्शन हो जाता है और यहाँ की स्किन इरिटेट हो जाती है, उसके बाद इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। कॉन्ट्रासेप्टिव क्रीम, मतलब ऐसे क्रीम जो कि अगर कोई पुरुष एक महिला के साथ अगर संबंध बनाता है, मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स को हम क्या बोलते हैं, कोइटस बोलते हैं। तो कोइटस की अगर प्रोसेस होती है तो ये क्रीम लगाने के बाद वो महिला प्रेग्नेंट नहीं हो सकती है। तो बहुत सारे लोग ये क्रीम को यूज़ करते हैं और यहाँ पे डायरेक्टली इस क्रीम को, इस जो रेड वाली पोर्शन होती है अगर पेनिस की स्किन को हटाते हैं तो, तो वहाँ पे डायरेक्टली लगाते हैं, तो वहाँ पे इस क्रीम की वजह से भी इन्फेक्शन हो सकती है और कॉन्डम की वजह से भी हो सकती है, जिसको हम कॉन्डम लेटेक्स बोलते हैं या फिर सिंपली हम कॉन्डम बोलते हैं। तो कॉन्डम यूज़ करते हैं तो कॉन्डम की वजह से भी इन्फेक्शन हो सकती है, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं है, हर किसी को इन्फेक्शन नहीं होती है, किसी किसी को इन्फेक्शन हो जाती है कॉन्डम की वजह से, ठीक है। उसके बाद चौथा है रिएक्शन टू सर्टेन मेडिकेशंस। कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ पुरुष ऐसे होते हैं जो कोई मेडिकेशन की वजह से उनके बॉडी में एलर्जी हो जाती है, उसकी वजह से भी balanitis की स्थिति बन सकती है। इसके अलावा टाइट स्किन या ट्रॉमा या फिर माइनर इंजरी, मतलब टाइट स्किन की अगर प्रॉब्लम हो तब टाइट स्किन कहाँ पे होगी, जो पेनिस है उसके ऊपर की जो स्किन होती है वो टाइट होने लगती है। पर नॉर्मल कैसे होती है, थोड़ी सी सॉफ्ट होती है, लेकिन यहाँ पे अगर डिजीज़ की समस्या है, मतलब कोई अगर बीमारी हो रही है तो एक तरह से टाइट स्किन एक डिजीज़ ही है, ठीक है। तो ये वाली जो स्किन है वो टाइट रहने लगती है और ऊपर की तरफ, जैसे नॉर्मली अगर हम ऊपर स्किन को करेंगे तो वो यहाँ पे रेड वाली जो पोर्शन है वो बाहर निकल जाएगी और फिर स्किन ऊपर हो जाएगा, लेकिन टाइट स्किन में ऐसा नहीं होता है, चिपक जाती है ये रेड वाले पोर्शन से, ठीक है। तो इस टाइट स्किन पे भी मैंने एक डिटेल lecture बनाया हुआ है, तो आप जाकर के उसको देख सकते हैं। टाइट स्किन ट्रॉमा जिसमें चोट लग जाती है, और माइनर इंजरी मतलब थोड़ा सा अगर चोट लग जाए पेनिस में या फिर इसके ऊपर की जो स्किन है वो, ठीक है, पेनिस बोलते हैं इस पूरे स्ट्रक्चर को और फोर स्किन बोलते हैं इसके ऊपर पाई जाने वाली स्किन को, ठीक है। तो अगर यहाँ पे चोट लग जाए उस कंडीशन में भी balanitis की स्थिति बन सकती है। डायबिटीज़ या फिर ओबेसिटी, डायबिटीज़ वाले लोगों को हो सकती है या फिर जो बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं उनमें ये प्रॉब्लम हो सकती है। Taking a course of antibiotics, जो लोग बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स का यूज़ करते हैं, मतलब अगर कोई किसी बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स लेता है, उनको कोई ऐसी भी बीमारी है जिनमें उनको एंटीबायोटिक्स का डोज लेना ही है और लंबे समय से वो लेते आ रहे हैं, उस कंडीशन में भी balanitis हो सकती है। मतलब यहाँ की जो रेड वाली पोर्शन है यहाँ पे या तो येलो कलर का, पीला कलर कलर का धब्बा दिखेगा, या फिर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे यहाँ की जो रेड वाली है वो और ज़्यादा लाल हो जाएगी या हल्की सी ऑरेंज कलर की दिखेगी, नारंगी कलर की दिखेगी, ठीक है। उसके बाद है sexual partners affected by candidal vaginitis. यहाँ पे हम देख रहे हैं कि क्या लिखा हुआ है, कैंडिडल मतलब कैंडिडा होती है एक जिससे इन्फेक्शन होता है, जैसे बैक्टीरिया होती है वैसे ही कैंडिडा होता है। तो यहाँ पे कैंडिडा की वजह से हुई है इन्फेक्शन, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कैंडिडल वेजिनाइटिस। वेजिनाइटिस का मतलब होता है महिला का जो प्रजनन अंग होता है जहां से हर महीने ब्लीडिंग होती है, मतलब जहां से खून निकलता है हर महीने पाँच या छः दिन के लिए, ठीक है, वहां उसको हम बोलते हैं, उस एरिया को हम बोलते हैं वेजाइना। तो वेजाइना में सूजन हो गई है मतलब लास्ट में आइटस लग जाएगा, इसका मतलब होता है कोई भी एरिया में सूजन हो जाना। तो वेजाइना में सूजन है तो क्या होगा, वेजिनाइटिस। तो कैंडिडा की वजह से वेजाइना में अगर सूजन हो जाती है मतलब उस महिला में ऑलरेडी पहले से इन्फेक्शन फैलाने वाली कैंडिडा प्रेजेंट है, कैंडिडा, कैंडिडा उपस्थित है। और जब कोई मेल, जब कोई हेल्दी मेल उस महिला के साथ जब संबंध बनाता है या फिर सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान क्या होता है, वह वो जो इन्फेक्शन है जो कैंडिडा की महिला में है वो पुरुष में भी आ जाएगी, क्योंकि ये जो पूरा फोर स्किन है, ये जो रेड वाली पोर्शन है उस पर ये जो एक तरह से समझिए कि कैंडिडा है वो विजाइना से फिर यहाँ पे ग्लैंस पेनिस पे जो रेड वाली पोर्शन होती है उसको हम उसको हम बोलते हैं ग्लैंस पेनिस, और ये पूरी जो स्किन होती है उसको हम बोलते हैं फोर स्किन। तो फोर स्किन पे और ग्लैंस पेनिस पे दोनों पे क्या हो सकती है, कैंडिडा आ सकती है, जो कि यहाँ पे पेनिस में क्या करेगी, इन्फेक्शन पैदा करेगी। तो महिला से ट्रांसफर किस में हो गई, उस पुरुष में हो गई। तो इसकी वजह से भी पुरुष में इन्फेक्शन हो सकती है, balanitis की स्थिति बन सकती है। इसके अलावा वेरियस वायरसेस एंड ऑर्गेनिजम्स, अब बहुत सारे वायरस हैं और कुछ ऑर्गेनिज्म है जिनकी वजह से भी इन्फेक्शन होता है। पहला क्या है, पहला एच पी वी, मतलब है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। ये जो वायरस है ये क्या है, सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान ही ये वायरस एक महिला से एक पुरुष में आती है या फिर एक पुरुष से एक महिला में जाती है, ठीक है। इसके अलावा स्ट्रेप, ठीक है, कैंडिडा, मैंने आपको अभी बताया कि कैंडिडा की वजह से भी होता है। गोनोरिया, ये भी सेक्सुअल इंटरकोर्स मतलब संबंध बनाने के दौरान ही ये इन्फेक्शन फैलते हैं। क्लेमाइडिया, ये भी संबंध बनाने के दौरान ही फैलते हैं। सिफिलिस, ये जो सभी है ये सेक्सुअल इंटरकोर्स जिसको हम कोइटस बोलते हैं या फिर हिंदी में संबंध, अगर एक महिला एक पुरुष के साथ या फिर एक पुरुष एक महिला के साथ अगर संबंध बनाते हैं बनाते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगी, ये सभी इन्फेक्शन, ये सभी बैक्टीरिया या फिर ये सभी वायरस की वजह से इन्फेक्शन पैदा होगी। और इन्फेक्शन सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल इंटरकोर्स की वजह से ही होता है। मतलब ये सभी जो बैक्टीरिया है वो सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान ही एक दूसरे में फैलती है, ठीक है। इसके बाद है कुछ डिजीज होते हैं, कुछ बीमारी होती है जिसकी वजह से भी यहाँ पे पेनिस में सूजन की समस्या हो सकती है और फिर balanitis हो सकती है। अब वो कौन सा है, रेटर्स सिंड्रोम। इसमें क्या होता है, इसमें जॉइंट्स में पेन होता है और जॉइंट्स में सूजन होने लगती है, मतलब पानी भी बनने लगता है, जोड़ों में दर्द भी रहता है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पे अगर एक मेल की बात करें तो यहाँ पे उसको इन्फेक्शन हो सकती है अगर ये वाली बीमारी है तब। उसके बाद क्या है, लाइकेन स्क्लेरोसिस एट एट्रोफिकस, ये भी क्या पैदा कर सकती है, balanitis, ये भी इसके कारण हो सकता है, balanitis की कंडीशन इसके कारण भी बन सकती है। अब ये क्या है, लाइकेन स्क्लेरोसिस एट एट्रोफिकस क्या है, इसमें क्या होता है, इसमें एक पुरुष में क्या होता है, अगर ये ग्लैंस पेनिस है, अगर पेनिस की स्किन को अगर हम हटाएंगे तो आगे से रेड वाले जो पोर्शन है उसमें वाइट वाइट कलर का, सफेद सफेद कलर का धब्बा देखने को मिलेगा, उसको हम बोलते हैं लाइकेन स्क्लेरोसिस एट एट्रोफिकस। और ये महिलाओं में भी होता है, मतलब बाहर से महिलाओं की जो रिप्रोडक्टिव अंग है, प्रजनन अंग है, अगर हम उसको देखेंगे तो उसमें वाइट वाइट कलर, सफेद सफेद कलर का धब्बा हमें देखने को मिलेगा। तो इस कंडीशन की वजह से भी अगर यहाँ पे वाइट वाइट सा धब्बा हो रहा है तो यहाँ पे इन्फेक्शन बन सकती है और इन्फेक्शन होगी तो balanitis की स्थिति बन जाएगी। अगर balanitis की कंडीशन हो जाती है तो उसमें क्या होता है, ये जो ग्लैंस पेनिस है जो आगे की तरफ निकली होती है, अगर स्किन को हटाते हैं तो यहाँ पे येलो कलर की स्पॉट भी दिख सकती है या फिर ये ज्यादा स्वेलिंग यहाँ पे हो जाएगी, सूज जाएगा ये बहुत ज़्यादा, या फिर ये थोड़ा सा और ज़्यादा रेड हो जाएगा। जितनी इसकी कलर है पिंकिश रेड कलर की है तो ये बहुत ज़्यादा रेडिश कलर की हो सकती है। तो ये क्या है, ये नॉर्मल स्ट्रक्चर है और यहाँ पे इसमें क्या है, इसमें सूजन हो रखी है, तो हम उसको बोलते हैं balanitis. तो उस कंडीशन में क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब symptoms हमें क्या क्या देखने को मिलेंगे। symptoms को हम क्या बोलते हैं, symptoms को हम हिंदी में बोलते हैं लक्षण। मतलब मेडिकल टर्म में अगर हम बात करें तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन का मतलब होता है साइन और symptoms, लक्षण क्या क्या होते हैं balanitis के। पहला क्या है, redness swelling the head of the penis. तो ये मैंने आपको बताया कि ये जो रेड कलर की होती है, जो नेचुरली होती है, अगर इस स्किन को हटाएंगे तो उसमें सूजन आ जाती है, वो रेड कलर की हो जाती है और उसमें सूजन भी आ सकती है। Inflammation of the foreskin. अब फोर स्किन हम किसको बोलते हैं, ये वाली जो पोर्शन है ऊपर की स्किन, इसको हम बोलते हैं फोर स्किन। और जैसे ही इसको हम रिमूव करेंगे तो ये जो आगे से निकली हुई है उसको हम बोलते हैं ग्लैंस पेनिस। तो इस फोर स्किन में भी सूजन हो जाती है जिसको हम बोलते हैं inflammation. Discharge from penis, penis से सूजन के बाद व्हाइट कलर का एक गाढ़ा सा पदार्थ निकलने लगता है जब इसमें सूजन हो जाती है उसके बाद, ठीक है। इम्पोटेंस मतलब नपुंसकता की जो प्रॉब्लम है वो भी आ सकती है, मतलब वो जो पुरुष है वो किसी महिला को प्रेग्नेंट नहीं कर सकता है अगर यहाँ पे सूजन आ जाएगी, अगर यहाँ पे इन्फेक्शन हो जाएगा तो। नप, नपुंसकता, नपुंसकता की कंडीशन हो जाएगी, ठीक है, नपुंसकता। स्वेलिंग मतलब सूजन आएगी। डिफिकल्टी विद पासिंग यूरिन मतलब यूरिन पास करने में, पेशाब पास करने में उसको दिक्कत महसूस होगा, क्योंकि यूरिन भी यहीं से पास होता है, एक जो मेल होता है वो यहीं से पास करता है अपना पेशाब, तो उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत महसूस होगी। Inability to retract foreskin. और कुछ कंडीशन में ऐसा होता है कि अगर यहाँ पे सूजन है, समझिए कि पूरी फोर स्किन उसकी ऐसी है और अंदर में जो रेड वाली है वो उसमें स्वेलिंग हो गई है, वो पूरी उसमें सूजन आ गई है, तो क्या होगा, तो उसको जब स्किन को जब हटाएगा तो उसको स्किन को हटाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, बहुत उसको दर्द महसूस होगा, उसको हम बोलते हैं inability to retract foreskin, मतलब फोर स्किन ऊपर वाली स्किन को पीछे की तरफ करने में उसको आसानी नहीं होगा, उसको बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होगा। Enlarge lymph glands in the groin. अब ग्रोइन एरिया क्या होती है, ये अगर किसी की पैर है, ठीक है, थाई, और ऊपर से समझिए ये नाई वाले पोर्शन, तो ये जहाँ पे मिलती है इसको हम बोलते हैं ग्रोइन एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे लिम्फ नोड्स होते हैं। लिम्फ नोड्स क्या करते हैं, हमारे बॉडी में अगर कहीं भी इन्फेक्शन होता है तो सबसे पहले लिम्फ नोड्स में स्वेलिंग आ जाती है, वहाँ पे सूजन आ जाती है, जिससे हमें पता लगता है कि यहाँ पे बॉडी में कुछ ना कुछ इन्फेक्शन आया हुआ है। तो क्या होगा, तो यहाँ पे पेनिस होती है ये बीच में, यहाँ पे जो ग्रोइन एरिया है इसमें बहुत सारे लिम्फ नोड्स होते हैं, छोटे छोटे इस टाइप के गोल गोल से, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें सूजन आ सकती है लिम्फ नोड में, लिम्फ नोड बड़ी हो जाएगी सूजन के कारण। चिल्स एंड फीवर, किसी किसी को बुखार भी लग सकता है और उसको ठंड भी लगेगी बुखार के साथ, और ये बहुत रेयर होता है अगर यहाँ पे इन्फेक्शन हो गई है उस कंडीशन में। बर्निंग और यूरिनेशन, जब कोई व्यक्ति यूरिन पास करेगा तो उसको जलन भी महसूस हो सकता है यूरिन पास करने के टाइम में, लेकिन ये रेयर है, किसी किसी व्यक्ति को होता है, लेकिन अक्सर ये नहीं होता है। अब हम मैनेजमेंट की बात करते हैं। अगर balanitis की कंडीशन है तो treatment या फिर मैनेजमेंट हम किस तरह से करते हैं, मतलब इलाज हम किस तरह से करेंगे। पहला क्या मैंने लिखा है, एंटीबायोटिक्स देंगे पेशेंट को या फिर हम एंटी फंगल ड्रग्स देंगे। मतलब अगर बैक्टीरिया की वजह से इन्फेक्शन होगी पेनिस में तो हम उनको एंटीबायोटिक्स देंगे, और अगर फंगस की वजह से होगी तो हम एंटी फंगल ड्रग्स देंगे। बच्चों में अगर ये इन्फेक्शन बैक्टीरिया की वजह से होगी तो हम उनको एंटीबायोटिक्स कैसे देंगे, ओरल एंटीबायोटिक्स देंगे, मतलब टैबलेट्स देंगे जो उनको माउथ से खिलाना होगा, जो उनको मुंह से खिलाना होगा। उसके बाद है apply bacitracin for paediatric patient. अगर बच्चों में इन्फेक्शन होगी तो उसके पेनिस पे लगाने के लिए हम एक क्या कर देंगे, क्रीम देंगे जिसका नाम है बेसिट्रासिन, ठीक है। उसके बाद पोटेशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन से पेनिस को वॉश करेंगे, पेनिस पेनिस को वॉश करेंगे, और पेनिस को जब हम वॉश करते हैं उस टाइम में थोड़े टाइम के लिए इस पोटेशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन की वजह से पेनिस का जो कलर है, जो पेनिस की जो स्किन, उसको जब हम निकालते हैं तो रेड कलर की पोर्शन आती है, रेड कलर का पार्ट आता है, तो वहां पे पर्पल कलर की वो थोड़े देर के लिए हो जाएगी, यानी कि जिसको हम बोलेंगे पर्पल डिस्कलरेशन हो जाएगी। वो ना, जो नेचुरली होता है वो कैसा होता है, हल्का सा रेड कलर का होता है, लाल कलर का होता है, लेकिन वो पर्पल कलर का थोड़े देर के लिए होगा, तो इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, घबराने वाली कोई बात नहीं है। इसके बाद हम स्टेरॉइड क्रीम्स को भी लगा सकते हैं पेनिस के ऊपर, रेड वाले पोर्शन में अगर हो गई है इन्फेक्शन तो वहां पे हम स्टेरॉइड क्रीम्स को भी लगा सकते हैं। और लास्टली अगर इन्फेक्शन पूरे पेनिस में फैल गई है, मतलब रेड वाले पोर्शन में भी है और ऊपर की जो भी स्किन है वो सभी स्किन में भी सूजन हो गई है, वहां पे इन्फेक्शन फैल गई है, तो हम लास्टली क्या करते हैं, पेनिस के ऊपर की जो स्किन होती है जिसको हम बोलते हैं फोर स्किन, ऊपर से जो हमें दिखता है, तो उस पूरे को हम कट करके रिमूव कर देते हैं, उसको हम बोलते हैं सरकमसीजन हम करेंगे पेशेंट का। अगर वो ठीक नहीं हो पाएगा किसी क्रीम से या फिर मेडिसिन, तब हम ऐसा करते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आज के लेक्चर्स को आप अच्छे से समझे होंगे। Thank you so much for watching my video. अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। Thank you so much.